हम आपको बताएँगे आपके 12 राशियों का हाल, क्या करें और क्या ना करें, और आज आपका दिन कैसा बीतने वाला है, और साथ में जानेंगे आज का पंचांग। इन सबके लिए शो में हमारे खास मेहमान के तौर पर मौजूद हैं आचार्य Rajiv Shukla जी।
भारत समाचार के सभी विज्ञ दर्शकों को प्रणाम। पंचवक्त्रम महाभीमम त्रिपंचनयनैरुतम बाहुविदर्शभिर्युक्तम सर्व कामार्थ सिद्धिदम पूर्वं तु वानरम वक्त्रम कोटि सूर्य समप्रभम दृष्टाकराल वदनम भ्रकुटि कुटिलेक्षणम। इस प्रकार से पाँचों दिशाएँ और पाँचों को अगर दो से गुणा करें तो यानी दसों दिशाओं, दसों दिशाओं से आने वाली ऊर्जा, इसका संकलन यानी इसका कलेक्शन कैसे होता है। और इस प्रकार से जो नवग्रह हमको हर दिन आदेश दे रहे हैं कि आपको ये करना है या ये नहीं करना है, ये पंचांग के माध्यम से हम जानते हैं। इसी प्रकार से क्या कह रहा है आज ग्रहों का जमावड़ा और क्या कह रही है आज ग्रहों से आने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हर राशि के ऊपर, चंद्र राशि, लग्न राशि, नाम राशि सबसे ही प्रभावित होता हुआ हमारा आज का फलादेश। और इसमें क्या है खास, किस राशि के लिए क्या है सावधानी और किस राशि के लिए किस प्रकार से हम अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए आगे बढ़ें, और उसमें ये भी जानना जरूरी होता है कि हमारा पंचांग क्या कह रहा है, जिससे कि हम आज अपने को दिन को सुव्यवस्थित करें। तो मेष से मीन, मीन से मेष पर्यंत सारी राशियों के लिए हम शुरू करते हैं। मेष से मीन, मीन से मेष पर्यंत सारी राशियाँ, गागर में सागर, क्या करना है क्या नहीं करना है, आज का राशिफल। प्रथम राशि से हम लेते हुए बात शुरू करते हैं। प्रथम राशि मेष राशि। मेष राशि वालों, आज अगर हम पारिवारिक दृष्टिकोण की बात करें तो आपका आज फैमिली मैटर्स कुछ सॉल्व होते हुए दिख रहे हैं, उस लिहाज से तो अच्छी खबर दिख रही है। और इसके साथ साथ अपनों का आपको साथ भी मिलता हुआ दिख रहा है। अपनों का साथ यानी एक कलेक्टिव टीम वर्क आज आपको उत्साह भी देगा और उत्साह के साथ आपके जीवन में कुछ क्रिएटिविटी का सृजन भी करता हुआ दिख रहा है। तो मेष राशि वालों को ये जरूर ध्यान रखना चाहिए, अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना चाहिए और इसके साथ साथ छोटे-छोटे उपाय करना, किस प्रकार से हम अपना छोटे-छोटे उपाय कर सकते हैं ये भी हम जानते हैं। तो मेष राशि वालों को सर्वप्रथम ध्यान रखना चाहिए कि क्या करना है। बहुत छोटी-छोटी बातें ही बताते हैं लेकिन उसका व्यापक असर पड़ता है, ये ध्यान रखिएगा। आज आप मेष राशि वालों किसी भी गरीब को भोजन कराना आज आपके लिए अच्छा रहेगा, भले ही कम ज़्यादा जैसा भी आप ये काम करें। और अन्नदानम श्रेष्ठ दानम, शुभ अंक आज आपका छह सिद्ध हो रहा है। मेष राशि वालों को आज दो चीज़ें बताई जाती हैं और दो ही चीज़ें सावधानी कह लीजिए या आज की बचत या आज का फोकस। आज आपको फिजूल खर्च नहीं करना है, बिल्कुल ये ध्यान रहे। और इसके साथ साथ आज आपको बचना है आलस्य से। आलस्य ही मनुष्याणाम शरीरस्तु महान रिपो, शत्रु होता है आलस्य। अब हम बात करते हैं दूसरी राशि वृषभ राशि की।
वृषभ राशि वालों, शुक्र की राशि है चूंकि, इसलिए संतान का सुख शुक्र के प्रबल होने से जरूर मिलता है। तो आज संतान का सुख भी मिल रहा है, संतान से सुख भी मिल रहा है और कारोबार में सफलता भी प्राप्त हो रही है। क्या करना है? छोटा सा उपाय है, उपयोग की गई हुई चाय की पत्ती, तंबाकू इत्यादि यदि आज आप मिला के किसी भी गमले में डालेंगे तो निश्चित रूप से अच्छा रहेगा। धरती और पृथ्वी तत्व मजबूत होगा। दो नंबर शुभ है। क्या नहीं करना है आज वृषभ राशि वालों को? वृषभ राशि वालों को आज हरे रंग का कपड़ा या हरे रंग से थोड़ा सा बचना है। और इसके साथ साथ यात्राओं, और ये यात्रा एक सांकेतिक शब्द होता है, यानी कहीं भी मीटिंग इत्यादि करने जा रहे हैं तो थोड़ा संभल जाए। मिथुन राशि की बात करते हैं। मिथुन राशि वालों, आज आपको माता पिता का आशीर्वाद मिल रहा है, बड़ों का आशीर्वाद मिल रहा है, और क्या चाहिए, इससे अच्छा और कुछ नहीं हो सकता। लेकिन आज आपको बोनस में अपने रिश्तेदारों से, मित्र बंधु बांधवों से भी मदद मिलती हुई दिख रही है, जो कि बहुत अच्छा प्रभाव देगी। आज आपको क्या करना है मिथुन राशि वालों को? मिथुन राशि वालों को चूंकि बुध की राशि है, बच्चों को प्रभावित करने के लिए कुछ मीठा खिलाएं, खीर इत्यादि अच्छी रहेगी। और शुभ अंक आज आपके लिए नौ सिद्ध हो रहा है। क्या नहीं करना है मिथुन राशि वालों को आज? चूंकि अमावस्या का प्रभाव है, इसलिए चमड़े की वस्तुओं से बिल्कुल बचे और इसके साथ साथ झूठ भी ना बोलने की सलाह आज आपको दी जा रही है मिथुन राशि वालों को। अब हम बात करते हैं चौथी राशि कर्क राशि। कर्क राशि वालों, आज आपको कोई अच्छी खबर मिलेगी, आत्मविश्वास से आप परिपूर्ण रहेंगे। लेकिन कर्क राशि वालों को दोपहर बाद से थोड़ा सा मन से संबंधित कुछ भारीपन लग सकता है। इसको दूर करने के लिए क्या करना है, एक छोटा सा उपाय कर लीजिए। किसी भी महिला को या किसी भी अपने रिश्ते में किसी भी महिला को परफ्यूम इत्यादि गिफ्ट करें तो बहुत अच्छा रहेगा। शुभ अंक तीन है, तीन अंक गुरु बृहस्पति देव का होता है, इसलिए बृहस्पति देव के मंत्र का जाप भी करें। कर्क राशि वालों को आज क्या नहीं करना है, बहुत छोटी छोटी बातें हैं लेकिन देखन में छोटे लगे घाव करें गंभीर, ये बड़ी बात हो जाती है। गुस्सा इत्यादि ये करने से आज आपको बचना चाहिए। और इसके साथ साथ ये भी जरूर ध्यान रखिए कि खट्टी चीज़ें, इसका भी सेवन आज आपके स्वास्थ्य के साथ मना स्थिति बिगाड़ सकती है। सिंह राशि वालों की बात करते हैं, थोड़ा निर्णय लेने में कुछ अगर कमजोरी आ रही है तो आप उस समय बिल्कुल भी चिंतित ना हो। ऑफिस के कार्य, अधूरे कार्य निपटाने में आज आप लगे रहिए, लगे भी रहेंगे। साथ के साथ अधूरे कामों की पूर्ति के बाद आज आपको सफलता की भी प्राप्ति होगी। क्या करना है सिंह राशि वालों को? सिंह राशि वालों को जब भी प्रस्थान करें, चाहे घर से चाहे किसी भी जगह से, आज कम से कम गुड़ खा के निकलना आज आपके लिए अच्छा रहेगा। और बुध का प्रभाव, बुध ग्रह का प्रभाव आज आपके ऊपर शुभता दे रहा है, इसलिए शुभ अंक निकला है पांच। ओम बम बुद्धाय नमः बोले, बहुत अच्छा रहेगा।
सिंह राशि, आज आप किसी से भी किसी भी प्रकार का कर्ज या किसी भी प्रकार का आप गलत वाणी यानी जो अपशब्द इत्यादि होते हैं या अन्य प्रकार की चीज़ें होती हैं वो बिल्कुल भी ना बोले। छोटी छोटी सी सावधानी ये आपको जरूर लाभ दिलाएगी। कन्या राशि की बात करते हैं। कन्या राशि वालों, आपको कोई नई जिम्मेदारी, नया आपको अपॉइंटमेंट या नया जो आपने आवेदन किया था वहां पे आज आपको मान सम्मान की भी प्राप्ति होगी। कार्यों में भी आज आपकी भूरी भूरी प्रशंसा होगी, लोग आज आपको फॉलो भी करेंगे। क्या करना है कन्या राशि वालों का, चूंकि श्रेष्ठ दिन है तो श्रेष्ठता को बनाए रखिए। किसी भी मंदिर में, धर्म स्थल पे पीले रंग का वस्त्र अगर चमकीला हो तो बहुत अच्छा है, इसको दान करें। क्या नहीं करना है कन्या राशि वालों को? कन्या राशि वालों, बुध की राशि है, थोड़ा सा आज ज़्यादा भावुकता में ज़्यादा आप लापरवाही से बचें और इसके साथ साथ किसी का भी अनादर यानी डिसरिस्पेक्ट आज आप किसी की भी ना करें, बहुत ही अच्छा रहेगा। वृश्चिक राशि की अब हम बात करते हैं। हालांकि तारतम्य में कन्या राशि के बाद तुला आती है, लेकिन हम पहले वृश्चिक ले लेते हैं। कार्य क्षेत्र और बिजनेस में नई रूपरेखा आज आपकी बनेगी और इसमें आज आप सफल होने का भी आज आपको योगादि योग दिख रहा है, यानी आज आपकी स्ट्रेटजी पॉजिटिव होने वाली है। आज हल्दी का सेवन खाने में जरूर करें, जिससे आज आपको गुरु बृहस्पति देव धनवाणी कुटुंब स्थान को जरूर जागृत करेंगे। और आज आज आपका शुभ अंक पाँच सिद्ध हो रहा है। पांच अंक का प्रभाव आज आपके जीवन में अच्छा प्रभाव देगा। क्या नहीं करना है, छोटी छोटी बातों का ध्यान रखें। और बहुत छोटी बात है, स्टील से संबंधित कोई भी पदार्थ इत्यादि या कोई भी प्रोडक्ट इत्यादि आज आप ना खरीदें, अन्यथा थोड़ा राशि के हिसाब से नेस्ट हो सकता है। बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि वालों को रुका हुआ पैसा और जो जहां से भी आपको रेंट, ब्याज इत्यादि की इनकम हो रही है वो मिल सकता है, लेकिन आज का दिन थोड़ा सा कह रहा है कि धनु राशि वालों थोड़ा सा धैर्य रखो। स्वास्थ्य आपका सामान्य से बेहतर होता हुआ दिख रहा है, आपके संबंध अच्छे होते हुए दिख रहे हैं। क्या करना चाहिए आज आपको? किसी भी विद्यार्थी को यानी किसी भी स्टूडेंट को किताब, बुक्स, स्टेशनरी इत्यादि आज आपको ज़रूर देनी चाहिए। छोटे छोटे उपाय होते हैं लेकिन बड़ा लाभ होता है इसका। शुभ अंक आज आपके लिए आठ सिद्ध हो रहा है। आज आपको दो चीज़ों से बचना है, स्लीपर्स, शूज़ इत्यादि यानी कि जूते इत्यादि ये आज आप नए ना खरीदे और नए ना पहने भी, ये भी अच्छा अच्छी बात रहेगी। चने का सेवन भी आज आपके लिए नेस्ट रहने वाला है। मकर राशि की बात करते हैं। मकर राशि वालों नए एग्रीमेंट साइन आप कर सकते हैं। कैरियर के मामले में भी आज आपके लिए दिन अच्छा साबित हो रहा है, लेकिन इस दिन को अच्छा करने के लिए ज़रूर आज आप शनिदेव के मंत्रों का जाप करें, बहुत ही अच्छा प्रभाव मिलेगा। क्या करना है, शनि मंत्र के जाप के अलावा किसी भी मंदिर जाइए, वहाँ पे जौ, तिल इत्यादि, चावल इत्यादि ये आज आप दान करें, बहुत ही अच्छा प्रभाव मिलेगा इसका।
शुभ अंक आज आपके लिए छह सिद्ध हो रहा है। शुक्र का प्रभाव बढ़ चढ़कर बोल रहा है, लेकिन आज महँगी वस्तुओं को, बहुत ही ज़्यादा महँगी वस्तुओं को, आभूषण इत्यादि, सोना इत्यादि, ये खरीदने से आज आप बचें। और सबसे बड़ी बात होती है कंठ यानी वाणी पे संयम रखने का भी आज मकर राशि वालों के लिए दिन है। कुंभ राशि की बात ले लेते हैं। कुंभ राशि वालों, अधूरे काम आज आपके पूरे होते हुए दिख रहे हैं। पुरानी समस्याओं का आज आपको अच्छा और शुभ हल होता हुआ दिख रहा है। लेकिन जब अधूरे काम पूरे होते हैं तो विघ्नेश्वर यानी कि गणेश जी की जरूर उपासना करनी चाहिए। आज आपको क्या करना चाहिए, बच्चों में ही भगवान गणेश जी का वास भी होता है, इसलिए बच्चों को आज आप क्या करें, पेन गिफ्ट करें, लेखनी गिफ्ट करें, या उनके लिए कोई भी अच्छी चीज़ जो पढ़ाई लिखाई में कार्य आए वो आपको अच्छा शुभ प्रभाव देगी। आज लापरवाही बिल्कुल नहीं करनी है कुंभ राशि वालों को, क्योंकि कार्य में काम करते करते कहीं ना कहीं लापरवाही हो सकती है। और पराक्रम बढ़ाने के लिए काले कपड़े से भी बचें, अन्यथा आज आपका पराक्रम यानी कि आज आपका स्टेमिना कम हो सकता है, कलर्स का प्रभाव पड़ता है। अंतिम राशि मीन राशि, business से जुड़े कार्य आपके पूरे होंगे। धन का आज आपको अच्छा लाभ होता हुआ दिख रहा है, लेकिन धन के अच्छे लाभ में ये ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आप कोई रिस्की कार्य ना करें, यानी कि इस प्रकार का कार्य ना करें जो अनैतिक हो। क्या करना है, शुभता बढ़ा लीजिए। आज गरीब एक सांकेतिक शब्द है, लेकिन इसका मतलब ये होता है कि किसी भी ज़रूरतमंद को आप भोजन इत्यादि करा सकते हैं, अन्न का दान कर सकते हैं, ये भी अच्छा रहेगा। पांच प्रकार के शुभ अंक आज आपके लिए बारह सिद्ध हो रहा है। बारह का, बारह का जोड़ ग्रहों के हिसाब से बृहस्पति देव की कृपा दिलाता है। आज किसी की भी बातों पर भरोसा ना करें, स्वयं के निर्णयों में रहें। एक राशि रह गई थी, वो है तुला राशि। तुला राशि वालों का दिन सामान्य रहने वाला है और कोष में भी वृद्धि उनकी होने वाली है। तो तुला राशि वालों को भी जरूर ध्यान रखना चाहिए, घी का दान करना और आज गणेश मंत्र का जाप करना। तो ये सारी बातें हमने देखी और किस प्रकार से मेष से लेके मीन राशि और मीन से लेके मेष राशि तक का ये प्रभाव हमने जाना। विशेष रूप से कुछ राशियां अच्छा करने वाली हैं, जैसे मेष, तुला और वृश्चिक। आप सबका दिन शुभ हो।
और आइए अब गुरुजी से जानते हैं आज का पंचांग।
दिनांक 26 नवंबर 2019 अमावस्या तिथि है और आज भौमवती अमावस्या यानी आज मंगलवासरी अमावस्या है। विशाखा nakshatra है और वृश्चिक राशि में चंद्र का गोचर, मार्गशीर्ष मास और कृष्ण पक्ष यानी मार्गशीर्ष मास कृष्ण पक्ष का आखिरी दिन। राहु काल दो बज के छियालीस मिनट से चार बज के पांच मिनट तक, संध्याकाल शुभ सिद्ध है और शुभ समय दस बज के बाईस मिनट से बारह बज के छियालीस मिनट तक पुनः सिद्ध है। आप सबको शुभ हो।
और अधिक जानकारी के लिए आप गुरुजी से डायरेक्ट संपर्क भी कर सकते हैं, उनसे बातचीत भी कर सकते हैं। आचार्य nakshatra at the rate Rediffmail dot com पर आप गुरुजी से डायरेक्ट संपर्क कर सकते हैं। अगर आप बात करना चाहते हैं गुरुजी से तो इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर आपको दिखाएंगे आठ शून्य शून्य चार शून्य तीन छह पांच दो चार पर आप गुरुजी से डायरेक्ट बात कर सकते हैं। और हमारे साथ हमारे स्टूडियो में आने के लिए और दर्शकों तक तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद गुरुजी। और इसी के साथ हमारे इस खास प्रोग्राम nakshatra में बस इतना ही। देखते रहिए भारत समाचार। नमस्कार।
पीरियड्स के दौरान होने वाली हर प्रॉब्लम्स जैसे कि पेनफुल।